नमस्कार, आपका स्वागत है स्टार्टअप चैंपियंस के दूसरे संस्करण में, एक ऐसा शो जहां आप मिलते हैं और सीखते हैं उन स्टार्टअप फाउंडर से जिन्हें सम्मानित किया गया है नेशनल स्टार्टअप अवार्ड से। आज के एपिसोड में आप मिलेंगे एंटरप्राइज सिस्टम्स के दो स्टार्टअप चैंपियन से। ये हैं एनेक्सी डिजिटल और लीड स्क्वायर्ड। भा, रा और ता, यानी भाव, राग और ताल बनता है इससे भारत। बहुत से एंटरप्रेन्योर्स भारत के करोड़ों लोगों की समस्याओं का समाधान करके प्रॉफिटेबल बिजनेस बनाना चाहते हैं। चुनौती यह है कि भारत एक देश तो है, लेकिन भारत बहुत सी संस्कृतियों का मेल है, ये बहुत सारी भाषाओं का मेल है। यहाँ लोगों के भिन्न भिन्न प्रकार की संगत होती है और परवरिश भी होती है। भारत के करोड़ों लोगों की समस्याओं का समाधान करने के लिए आपको एक अलौकिक शक्ति चाहिए। इस शक्ति का नाम है डेटा। ऐसा डेटा जिससे आप भारत के नेक्स्ट बिलियन यूजर्स के बारे में जान सकें, यानी इंटरनेट से जुड़ने वाले अगले 100 करोड़ लोग। कहते हैं कि डेटा ही नहीं, ये डेटा एक्चुअली तेल है। सही कहते हैं सब लोग, क्योंकि डिजिटल दुनिया में डेटा सब कुछ है। डेटा ही वैल्यू भी है और डेटा ही वैल्यूएशन भी, और अंत में डेटा ही डिसीजन भी है और डेटा ही आपकी दिशा भी। चाहे गाड़ी चलानी हो या रॉकेट अंतरिक्ष में भेजना हो, आपको क्या चाहिए? केवल डेटा। वैसे ही अगर आपको अपना बिजनेस बढ़ाना हो तो आपको क्या चाहिए? केवल डेटा। हमारे स्टार्टअप चैंपियन आपको देंगे असली डेटा भारत का, ऐसा ये कहते हैं। आइए अब देखते हैं एनेक्सी डिजिटल की कहानी।
हम ये कोशिश करते हैं कि जो सुविधाएं आपको या मुझे as an urban consumer available है, वही सुविधाएं एक गांव में अगर कोई कंज्यूमर है तो उसे भी मिले। कंपनी एनेक्सी को ये काम देती है कि जाइए आप इस गांव में या इस तालुका में या इस डिस्ट्रिक्ट में ये पता कीजिए कि हमारे बिजनेस के लिए कोई मार्केट है या नहीं। हम ये काम अपने ऐप पे डाल देते हैं। एक डिजिटल रनर जो भी उस एरिया में रहता है वो उसको पिकअप करता है और फिर वो घर घर जाके ये काम करता है। डेटा हम हमारे कस्टमर या क्लाइंट उसे पहुंचाते हैं।
अभी एम यही है कि चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो या कोई सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, फाउंडेशन है या CSR organisations हैं, सबको स्केल करने में और उनके प्रोजेक्ट्स और उनका काम लार्ज स्केल करने में हेल्प करना है। अभी 26 स्टेट्स में है। अल्टीमेट एम है कि हमारे पूरे 748 डिस्ट्रिक्ट्स भी कवर हो जाएं, ऑलमोस्ट 600,000 जो विलेजेस हैं, 6 लाख विलेजेस हैं, वहाँ हमारा नेटवर्क हो। आप बटन दबाएं और हमारा रनर कुछ घंटों में आपको काम करके दे दे।
आरती और गोविंद, आप दोनों का स्वागत है स्टार्टअप चैंपियंस के दूसरे संस्करण में।
नमस्ते
मेरा पहला सवाल आप दोनों से सीधा मुद्दे का है। सबसे पहले ये समझते हैं कि आपका ये जो प्रोडक्ट है ये काम कैसे करता है। आप हमारे सारे दर्शकों को ये समझाइए। देखिए, आप कहते हैं आपके पास 40,000 से ज्यादा डिजिटल रनर्स हैं तो ये लोग, लेकिन डिजिटली भागते हैं आपके कारण। अब आप डिजिटली उनको कैसे भगाते हैं और किस तरीके से वो पैसा कमाते हैं आपके साथ काम करके, जरा बताइए हमें।
जी, मैं आपको दिखाता हूँ। हमारा मकसद है जो भी रूरल यूथ है भारत में, रूरल और सेमी अर्बन एरिया में रहने वाला यूथ, बॉयज़ एंड गर्ल्स, वो हमारे साथ जुड़ें, जो वहीं रहकर अपने एरिया में पैसे कमाना चाहते हैं। वो सिंपली प्ले स्टोर पे जा सकते हैं, गूगल प्ले स्टोर पे, और Anaxee partner app, Anaxee ANAXEE search करेंगे, उनको हमारी ऐप मिल जाएगी, वो उसको डाउनलोड कर सकते हैं। छोटा सा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, उसको गो थ्रू कर सकते हैं और उनको फिर पूरी ऐप दिखने लगती है कि उसमें क्या क्या फीचर्स हैं। हमारी ऐप में ट्रेनिंग से लेके लोकेशन सिलेक्शन से लेके अपॉर्चुनिटी सिलेक्शन तक सारे ऑप्शंस हैं। So to start with runner या तो पहले ट्रेनिंग कर सकता है। सो इसी के अंदर ऑनलाइन ट्रेनिंग का ऑप्शन है जो वो क्लिक करेगा और ऑनलाइन ट्रेनिंग गो थ्रू कर सकता है, इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स की भी और ओवरऑल अनाक्सी के साथ कैसे जुड़े उसके ऊपर भी कर सकता है। दूसरा, वो अपने आसपास के गांव सिलेक्ट कर सकता है जहां पर वो काम करना चाहता है। सो उसमें जो भी स्टेट है वो पहले सिलेक्ट करना है, फिर जो भी डिस्ट्रिक्ट है वो पहले सिलेक्ट करनी है, फिर जो भी तालुका है वहाँ पर उनमें से जो तालुका में वो रहता है या रहती है वो उसे सिलेक्ट करनी है, और फिर उसे पूरा विलेज की लिस्ट मिल जाती है। हमने पूरे 6 लाख विलेजेस हमारी ऐप में डाल दिए हैं सो that कोई स्पेलिंग मिस्टेक ना हो जब भी वो उस पर काम करते हैं। और वो जो भी उनके आसपास का इलाका है जहां उनको फैमिलियरिटी है, जिससे जिससे वो रिलेट करते हैं, वो वाली जगहें वो चुन लें और उसको ऐप में सबमिट कर दें। उससे हमें पता लग जाता है पीछे कि भाई ये रनर, ये नया रनर हमारे सिस्टम में आया है, उसे कौन कौन सी जगहों पे काम करने में इंटरेस्ट है, और उसके बाद से उसके पास यहाँ पे कमाई के खूब सारे अवसर हैं। उसकी चॉइस पे उसको ट्रैक्टर रिलेटेड काम करना है तो वो ट्रैक्टर रिलेटेड काम करे, उसको फाइनेंस रिलेटेड काम करना है तो फाइनेंस रिलेटेड काम करे, उसे मार्केट मैपिंग करनी है, दुकानों पे जा जा के सर्वे करना है और बात करनी है, वैसा काम कर ले। किसानों से बात करके किसानों का सर्वे करना है या किसानों को ऑनबोर्ड करना है तो वो ऑप्शंस भी हैं। या मॉडर्न डे कोई ऐप है उसके इंस्टॉलेशन रिलेटेड सर्विस है उसको वो कर सकते हैं। सो ऐप में वो सारे ऑप्शन हैं हमारे पास। एजुकेशन में भी प्रोजेक्ट्स हैं, एनवायरनमेंट में भी प्रोजेक्ट्स हैं जो वो कर सकते हैं। और इसके बाद उन्हें कितना पैसा मिलेगा वो भी उन्हें इसी में दिखता रहता है कि अभी उनका कितना डेटा हमारे पास आ चुका है, उनका कितना पेमेंट रिलीज़ हो चुका है या उन्हें कितना पैसा मिलने वाला है, ये डिटेल्स भी वो देख पाते हैं। हमारे सोशल मीडिया पे क्या चल रहा है वो भी वो देख सकते हैं। और अगर उन्हें कोई हेल्प की ज़रूरत है तो वो हमारे सपोर्ट फीचर को यूज़ करके व्हाट्सएप बॉट के थ्रू हमारी टीम से चैट भी कर सकते हैं। सो वो सारे ही ऑप्शंस उनके पास अवेलेबल हैं एक ही ऐप के अंदर।
तो आपने ये सब तो बता दिया कि ये काम कैसे करता है। अब आप मुझे जरा ये समझाइए कि आपके जितने भी डिजिटल रनर्स हैं, इनके लिए आर्थिक संभावनाएं आज तक क्या बनी हैं, कुछ इंपैक्ट के नंबर्स हमें बताइए आप।
जब हमने शुरू किया था तो हमने ये समझा कि गांव में जो यूथ है वो शहर इसलिए जाता है क्योंकि उसे अब एक लिमिटेड इनकम हो पाती है, और हमने ये तय किया कि हम ये कोशिश करेंगे कि वो 3,000 से 5,000 रुपये पर मंथ Anaxee के प्लेटफॉर्म से कमा पाए, जो इफ़ेक्टिवली उनके करंट इनकम पे 30% का इंक्रीमेंट है।
जी,
और कोविड के टाइम पर हमने एक वैक्सीनेशन अवेयरनेस प्रोग्राम रन किया था, प्रोजेक्ट सुरक्षा, और उस ड्यूरेशन में वैसे ही काम की काफ़ी कमी थी और उस समय हमारे रनर्स ने 20,000 25,000 रुपये महीना कमाया है। तो वो काफ़ी यानी वो उनकी लाइवलीहुड के लिए बहुत ज़रूरी था जो वो अचीव कर पाए।
और क्योंकि अगर वो लोग कमाएंगे अच्छा तो परिवार आगे बढ़ेंगे और समुदाय, उनकी कम्युनिटी भी आगे बढ़ेगी।
Exactly, yes.
मेरा अगला सवाल आपसे है आपके बिजनेस मॉडल के बारे में। आप लोग पैसा कैसे बनाते हैं?
हमारे जो क्लाइंट हैं वो या तो प्राइवेट बिजनेसेस होते हैं या सोशल ऑर्गेनाइजेशन, फाउंडेशन या CSR funds होते हैं जिन्हें एक काम करवाना है जो कुछ पर्टिकुलर नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट में भी 100 डिस्ट्रिक्ट में होना है।
जी,
सो हम वो काम को एक स्कोप ऑफ वर्क में बदल लेते हैं अलग अलग स्टेप्स में कि क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं, और उन हर स्टेप को हमारी ऐप में हम फीड करते हैं कि ये प्रोजेक्ट है, उसके अराउंड ट्रेनिंग मटेरियल भी क्रिएट करते हैं सो that runner उस ट्रेनिंग को अटेंड करे और फिर उस प्रोजेक्ट को अटेम्प्ट करे। और फिर वो जो भी कैंपेन है उसका स्कोप ऑफ वर्क डिफाइन हो जाता है, उसको हम अपनी ऐप में कॉन्फ़िगर कर देते हैं, जिसकी वजह से रनर के लिए काफ़ी आसान होता है कि बस वो उस प्रोसेस को फॉलो करे, वो एक एक स्टेप करे और वो जो भी टच पॉइंट वहाँ पर करेगा, गांव में जाएगा या किसी रिटेलर से मिलेगा, तो ये हर चीज़ एक टच पॉइंट होती है, इस टच पॉइंट के उसे पैसे मिलते हैं। और वैसा ही हम कस्टमर को भी चार्ज करते हैं, तो कस्टमर ने जो काम दिया है उसको छोटे छोटे भागों में डिवाइड कर देते हैं।
मैं समझ गया आपकी बात। जी जी, तो आपके बड़े प्राइवेट कस्टमर्स हैं जो आपको फंडामेंटली पैसा दे रहे हैं और उसी वेल्थ को आप फिर लेकर जा रहे हैं अपने रनर्स तक। आपकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी क्या है? आप लोग नए कस्टमर्स को लेकर कैसे आते हैं अपनी कंपनी के अंदर?
सो बिजनेस डेवलपमेंट मेरा काम है, तो मेरा तो अभी क्लियर मोटिव है, सीधा मकसद है कि जो टॉप 1000 लिस्टेड कंपनीज है भारत की, हम उनको टारगेट करना चाहते हैं, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा एक्सपेंशन वो कर सकती हैं इस वक्त और हमें उन्हें हेल्प करना है।
जी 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 जी
उसमें टॉप स्टार्टअप्स भी आ जाते हैं और फिर सोशल ऑर्गेनाइजेशंस है और CSR funds हैं, जो भारत में ऐसे तो 2 लाख से ज़्यादा NGOs हैं, बट जो टॉप आते हैं उनका लिस्ट अवेलेबल है। आजकल इतना लिंक्डइन और सोशल मीडिया के थ्रू आप किसी को भी रीच कर सकते हैं। सो हम बिल्कुल आगे बढ़ के सीधा कोल्ड कॉल मारते हैं, उसमें शर्माते नहीं हैं, <laughs> बस सीधे रीच आउट करते हैं। ऑफ कोर्स तरीके से करते हैं, एक प्रोफेशनल मैनर में करते हैं।
जी
एंड अब थोड़ा वर्ड ऑफ माउथ भी मिल जाता है। अब हो गए 6 साल इस काम को करते हुए, सो एक वर्ड ऑफ माउथ भी है, हमारी काम की क्वालिटी भी लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो हमें ट्रैक्शन है।
जी। तो मेरा अब आखिरी सवाल आप दोनों से ये है कि लाखों भारतीय इस समय आपको देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं स्टार्टअप चैंपियंस के दूसरे संस्करण के इस शो में, आपका क्या संदेश है उन सबके लिए जो आपकी तरह एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं?
कुछ चीज़ें जो मैं कहना चाहूँगी वो ये कि जब भी आप कोई आइडिया के बारे में सोचते हैं तो कोशिश कीजिए कि उस इंडस्ट्री में कुछ समय काम करें ताकि आप अपने आइडिया को बेहतर वैलिडेट कर पाएंगे। वो दूसरे की थाली में घी हमेशा ज़्यादा दिखता है, तो दूर से बहुत अट्रैक्टिव लग सकती है कोई चीज़, पर जब आप उसमें अंदर जाएंगे, उसकी परतों को खोलेंगे तो आपको ज़्यादा बेहतर उसकी समझ आएगी। और दूसरा, फोकस रखें, जो भी चीज़ करें उस पर फोकस रखें, बहुत ज़्यादा एकदम तुरंत स्केल करने की कोशिश ना करें, पहले प्रॉब्लम को सॉल्व करें फिर स्केल क्रिएट करें।
बिल्कुल सही बात है, फोकस कीजिए। और अब हम फोकस से आते हैं एक और बड़े फोकस पर, वो क्या है? आप सब लोगों के सवाल, यानी हमारे ऑडियंस के सवाल। तो आइए स्क्रीन पर और पूछिए अपना सवाल।
नमस्कार, मेरा नाम उर्वशी है और मेरा सवाल आपसे ये है कि आप अपने इतने बड़े कस्टमर सर्विस को किस तरह से ट्रेन करते हैं और इसका अंतिम परिणाम क्या होता है अगर इसके प्रचार या फिर इसको बेचते वक्त कोई गलत वादा किया जाए तो?
इस प्रॉब्लम को हमने काफ़ी बेहतर तरीके से सॉल्व किया है। हम ट्रेनिंग पर बहुत ध्यान देते हैं। जब भी हमारे रनर्स कोई भी नई अपॉर्चुनिटी को चुनते हैं तो उन्हें एक पूरा ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोसेस कंप्लीट करना होता है, जिसके एंड में असेसमेंट होता है। असेसमेंट पास तभी होता है जब वो 100% सही हो। अगर वो 100% सही नहीं होते तो उन्हें फिर से ट्रेनिंग करनी पड़ती है, और वो तब तक ट्रेनिंग करते हैं जब तक वो 100% नहीं अचीव कर लेते।
वाह
और उसके अलावा जो उन्होंने दूसरा क्वेश्चन पूछा वो ज़्यादा सही क्वेश्चन है कि अगर हमारे रनर्स फील्ड पर कोई गलती करते हैं या किसी तरह से गलत कमिटमेंट करते हैं तो हम उसे कैसे क्रॉस चेक करते हैं।
जी जी
सो हमारा काफ़ी स्ट्रिक्ट क्वालिटी प्रोसेस है। रनर जो भी काम फील्ड पे करते हैं वो ऐप पे रजिस्टर करते हैं। सो हमें रियल टाइम पता होता है कि रनर इस वक्त क्या कर रहे हैं, और चूंकि हम डेटा बेस्ड डिसीजन मेकिंग करते हैं हमें तुरंत समझ आ जाता है कि ये डेटा इधर उधर हो गया है, ये सही नहीं है। हम इमीडिएटली रनर को फीडबैक भी देते हैं।
कई बार हम कस्टमर से जिनसे वो फील्ड पर मिले हैं उनसे भी बात करते हैं टू अंडरस्टैंड कि जो वो कम्युनिकेशन है वो स्टैंडर्ड है, वो बदला तो नहीं है। और अगर हमें लगता है कि रनर गलती कर रहे हैं तो हम रनर्स को रोकते हैं, उन्हें रीट्रेन करते हैं और फिर उन्हें भेजते हैं। तो हम इस प्रोसेस को तब तक आइटरेट करते हैं जब तक कि वो फील्ड पर सही नहीं होने लगता।
फैंटास्टिक। तो जो अपॉर्चुनिटीज, जो संभावनाएं आप बना रहे हैं भारत देश के लिए और भारत देश के इतने सारे युवाओं के लिए जो छोटे छोटे गांव में हैं, उसके लिए आप दोनों को बहुत बहुत बधाई।
Thank you.
इस सेशन से अब आपके फायदे की बात करते हैं। दो बड़ी बातें आपको बताने वाला हूं। सबसे पहली, डेटा है सब कुछ। अगर आपके पास बहुत सारा सही डेटा है तो जो भी आप चाहें वो आप कर सकते हैं, क्योंकि आप उस डेटा को किसी और बड़ी कंपनी के लिए बहुत काम का साबित कर सकते हैं। अगर आपने ऐसा किया तो आप एक प्रॉफिटेबल बिजनेस पक्का बना लेंगे, जैसे इन लोगों ने बनाया। अब है नंबर 2, नेटवर्क इफेक्ट्स के बारे में जानना शुरू कीजिए। डेटा और नेटवर्क इफेक्ट्स से आप भारत में लोकल स्तर पर नेटवर्क बना सकते हैं, छोटे छोटे नेटवर्क्स, और फिर आप इन नेटवर्क से काम लेकर पैसा भी बना सकते हैं, और वो भी केवल अपने लिए नहीं, सभी के लिए, जैसा हमारे स्टार्टअप चैंपियन कर रहे हैं। दुनिया का सबसे बड़ा ऑफलाइन सोशल नेटवर्क अगर बना दें तो कैसा रहेगा? सोचिए जरा इस बारे में। मिलिए मुझसे इस छोटी सी ब्रेक के बाद। अब वक्त है एक ब्रेक का।
Thank you sir. जिंदगी टॉप गियर में चलेगी जब परिवार के कल की सुरक्षा होगी नॉन स्टॉप। इसलिए मेरी मानो आज ही जुड़िए प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना से, जो देती है 2-2 लाख रुपए का बीमा। दिखाइए समझदारी, निभाइए जिम्मेदारी।
आज ही अपनी नजदीकी बैंक शाखा या डाकघर जाकर इन योजनाओं से जुड़ें।
हमारा डेजर्ट आ गया पर हमारी चैंपियन नहीं आई अब तक।
बिल भरने के पहले तो आएगी ना।
सो गर्ल्स, क्या हो रहा है?
बिल हो रहा है। चल अपना कार्ड दे। पिन दे। हैं?
आरबीआई कहता है अपना पिन, OTP, CVV या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी को ना दे। ऑनलाइन बैंकिंग सिर्फ अपने ही कंप्यूटर, मोबाइल और सिक्योर नेटवर्क से करें। हाँ, ये खाने की चैंपियनशिप थी क्या? आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
स्वागत है आपका एक बार फिर से स्टार्टअप चैंपियंस के दूसरे संस्करण में। आइए देखते हैं लीड स्क्वायर की कहानी।
लीड स्क्वायर एक सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस यानी SaaS based marketing automation platform है, जो मार्केटिंग कंपनियों की भीड़ में अपनी एक अलग पहचान बनाने में सफल रहा है। साल 2011 में नीलेश पटेल, प्रशांत सिंह और सुधाकर गोरती द्वारा शुरू किया गया स्टार्टअप लीड स्क्वायर अपने सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म के माध्यम से एंड टू एंड बिक्री और मार्केटिंग ऑटोमेशन समाधान प्रदान करता है। इसके जरिए मार्केटिंग कंपनियां अपने सभी उत्पादों, टीमों और प्रक्रियाओं को एक मंच पर प्रबंधित कर सकते हैं। Marketing call centre, inside sales, field sales, foot on street team, verification, collection और वेंडर ऑनबोर्डिंग से लेकर लीड स्क्वायर ने सारी सेवाएं दी हैं और इस तरह भारत के बाजार में अच्छी पैठ बना ली।
We started a company called Proteans in 2003। वो सॉफ्टवेयर सर्विसेज में थी और हम लोग global software product development companies को सर्व कर रहे थे। वहाँ पे हम लोग अपनी सेल्स और मार्केटिंग को ऑटोमेट करने के लिए एक सॉफ्टवेयर देख रहे थे और हमने दुनिया के सारे लीडिंग सॉफ्टवेयर इवेल्युएट किए और हमें कुछ भी पसंद नहीं आया। तो हमें लगा कि एक नीड है मार्केट में जो कोई सर्व नहीं कर रहा है, और उस आइडिया से हमने फिर जब अपनी पहली कंपनी, हमारी कंपनी अक्वायर हो गई, उसके बाद हमने जो अपना नया वेंचर स्टार्ट किया तो ये आइडिया हमारे दिमाग में था कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाना है जो सेल्स एंड मार्केटिंग ऑटोमेट कर पाए। क्लासिकल जो CRM software है जो सेल्स और मार्केटिंग ऑटोमेशन करता है उससे डिफरेंट है, क्योंकि क्लासिकल CRM जो क्रिएटेड है वो B2B के लिए है, राइट, और B2C के लिए किसी ने ध्यान से सॉफ्टवेयर बनाया नहीं है। तो हमने डिसाइड किया कि हम इस सेगमेंट को सर्व करेंगे और इसमें बेस्ट बनेंगे।
लीड स्क्वायर के भारतीय ग्राहकों की सूची में तेजी के साथ बढ़ोतरी हुई है। इसमें Byju's, Amity University, OLX, Dunzo, Practo, Poonawalla Fincorp, Godrej Housing Finance और एंजल वन शामिल है। खास बात यह भी है कि लीड स्क्वायर एक बूटस्ट्रैप्ड स्टार्टअप है, जिसने अपनी शुरुआत कुछ दोस्तों से पैसे जुटाकर की थी, लेकिन आज ये कामयाबी की नई कहानियां लिख रहा है। बेंगलुरु का ये स्टार्टअप $1 बिलियन वैल्यूएशन के साथ यूनिकॉर्न क्लब में शामिल होने वाला लेटेस्ट भारतीय सास फर्म बन गया है।
कोई भी चीज़ आप बनाते हैं ना, किसी सेगमेंट के लिए आप ध्यान से रिसर्च करके सोच के बनाते हैं तो वो चीज़ काफ़ी रिलेवेंट निकल के आती है। अगर आप कोई चीज़, कोई प्लेटफॉर्म लेके आते हैं, कोशिश करते हैं उसको हैक करके उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की, तो you will not be able to provide the best experience. तो हमारी ये थीसिस थी कि B2C largely underserved रहा है ग्लोबली, उस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया है, और अगर आप क्लासिकल CRM fit करने की कोशिश करेंगे तो कुछ ना कुछ दिक्कत तो आएगी और लोगों को दिक्कत आती है। तो हमने जो लीड स्क्वाड बनाया है उसके डेटा स्ट्रक्चर, उसका यूज़र इंटरफेस, उसका यूज़र एक्सपीरियंस सारा डिज़ाइंड है, ऑप्टिमाइज्ड है B2C की नीड्स के लिए, और वही हमारा डिफरेंशिएटर है। और उसमें यह भी है कि आप ऐसे देखो कि B2C का जो वॉल्यूम है वहाँ पे करोड़ों लीड्स को कैटर करना होता है, करोड़ों कॉन्टैक्ट्स को कैटर करना होता है सेल्स में।
स्टार्टअप ने हाल ही में एशिया प्रशांत क्षेत्र में अपनी एक टीम स्थापित की है, जबकि अफ्रीका में इसका प्लेटफॉर्म पहले से ही मौजूद है। लीड स्क्वायर स्टार्टअप के क्षेत्र में भारत की सरलता का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। इस प्रक्रिया में राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार जीतना, यूनिकॉर्न क्लब में शामिल होने के बाद अब लीड स्क्वायर की कोशिश विश्व बाजार पर कब्जा करने की है।
हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद हम मिलेंगे सीखने के लिए अपना 25वां कदम जो है अपनी स्टार्टअप को बड़ा करने का, यानी how to start a startup का। तो मिलिए मुझसे इस ब्रेक के बाद।
करदाता ध्यान दें, देर न करें। यदि आपने अब तक अपने आधार को अपने पैन से लिंक नहीं किया है तो ये आखिरी मौका है। आप अपने आधार को अपने पैन से 31 मार्च 2023 तक 1000 रुपए की लेट फीस देकर लिंक करवा सकते हैं। आधार को पैन से लिंक करने के लिए www.incometax.gov.in पर जाएं और लिंक आधार पर क्लिक करें और निर्देशों का पालन करें। ऐसा न करने पर आपका पैन इनऑपरेटिव हो जाएगा। पैन इनऑपरेटिव होने पर आप अपनी टैक्स रिटर्न फाइल नहीं कर पाएंगे। पेंडिंग रिटर्न्स और रिफंड प्रोसेस नहीं होंगे। डिफेक्टिव रिटर्न्स के केस में पेंडिंग कार्यवाही खत्म नहीं होगी।
आपकी पेमेंट से टैक्स ऊंचे रेट पर कटेगा। याद रखें, सभी पैन होल्डर्स के लिए 31 मार्च 2023 तक अपने आधार को पैन से लिंक करना अनिवार्य है। प्रत्येक आयकरदाता एक राष्ट्र निर्माता।
स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से स्टार्टअप चैंपियंस के दूसरे संस्करण में। लर्निंग से ही होती है क्या अर्निंग, अब तो आपको पता ही है। अगर आप अपनी स्टार्टअप को तेजी से बढ़ाना चाहते हैं तो मेरे साथ अब लीजिए 25वां कदम अपनी स्टार्टअप को बड़ा करने का। अपनी स्टार्टअप के खुद सबसे बड़े कंपेटिटर यानी प्रतिद्वंदी बन जाइए, इससे पहले कि कोई और कंपेटिटर आपको मार्केट से बाहर कर दे। किसी भी स्टार्टअप फाउंडर के लिए सबसे जरूरी कामों में से एक है अपने बिजनेस को खुद ही कंपटीशन यानी टक्कर देना। इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपना पूरा बिजनेस बंद करके कुछ नया काम स्टार्ट कर दें या चालू कर दें। इसका मतलब है कि आप अपने प्रोडक्ट्स, सर्विसेज और अपने बिजनेस मॉडल को समय के साथ बदलें। कंपटीशन से आगे रहना है तो कस्टमर का विश्वास जीतना सीखना होगा आपको। चुनौती यह है कि हम अपने रोजमर्रा के कामों में, अपने जीवन में इतना गुम हो जाते हैं कि हम कंपटीशन और मार्केट से बाहर हो जाने के बारे में सोच ही नहीं पाते। आज के कस्टमर्स के पास बहुत सारे विकल्प हैं, ये बात सच है। 15 साल पहले भारत में एक फोन हुआ करता था, याद है आपको? उसमें कीपैड होता था एक। वो कहते थे कि हमारे फोन की खासियत ऐसी है कि इसमें सिक्योरिटी बहुत बड़ी है, कोई भी ईमेल आप भेजेंगे ना तो एकदम सिक्योरिटी के साथ जाएगी। आपको एक कमाल की बात बताऊं कि अब वो फोन मार्केट में है ही नहीं, उसका कोई नामो निशान नहीं बचा। एक बड़ी फोन बनाने वाली कंपनी भी मार्केट से ऐसे ही गायब हो गई। एक कैमरा बनाने वाली कंपनी ने भी यही सोचा था कि कैमरा की फिल्म कभी नहीं जाएगी मार्केट से बाहर। दुनिया डिजिटल होती चली गई और वो फिल्म बेहतर बनाते चले गए और एक दिन खुद ही मार्केट से चले गए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्टार्टअप के साथ ऐसा ना हो तो 25वें कदम का इस्तेमाल कीजिए। खुद अपने सबसे बड़े प्रतिद्वंदी यानी कॉम्पिटिटर बन जाइए और फिर इंश्योर कीजिए कि आपकी स्टार्टअप बहुत तेजी से आगे बढ़े। स्टार्टअप चैंपियन से जितनी भी आपको लर्निंग्स मिल रही हैं आप उनको इंप्लीमेंट कीजिए अपनी स्टार्टअप के लिए। क्या सीखा आपने आज के एपिसोड से, बताइए मुझे। अपनी वीडियोस अपलोड कीजिए सोशल मीडिया पे #StartupChampions2 के साथ। अगले एपिसोड में आप मिलेंगे ट्रैवल इंडस्ट्री के स्टार्टअप चैंपियन से। इनकी खासियत यह है कि इस कंपनी को महिलाएं चला रही हैं और एक महिला लीडर इसको लीड करती हैं। हजारों महिलाएं इनके साथ जुड़ के अपना जीवन संवार रही हैं। स्टार्टअप चैंपियंस के दूसरे संस्करण से सीखकर भारत को आगे बढ़ाने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
कि महिला को हम हमारे अंडर लेके आते हैं और उसको एक मौका देते हैं ताकि वो है ना एक एंटरप्रेन्योर बन जाए, खुद की दुकान खोल ले और उसको और उसकी दुकान के द्वारा वो सारे उसके कस्टमर्स को है ना एक मौका दे ताकि वो शॉपिंग कर पाए।
जी।
Class A founders with a class B idea, वो क्लास ए आइडिया और क्लास बी फाउंडर से कहीं ज़्यादा बढ़ा पाएंगे। प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस बहुत ज़्यादा होता है।
बहुत ज़्यादा।
स्टार्टअप चैंपियन के प्रायोजक थे।